हमारे घर की रसोई में लहसुन का इस्तेमाल खोब किया जाता है यह ना सिर्फ हमारे खाने के स्वात को बढ़ाता है बलकि लहसुन आउस्दिये गुणों से भरपूर एक जड़ी बूटी भी है इसकी महक तीखी होती है इसलिए बहुत से लोग लहसुन खाने से कतराते भी है खास्तोर पर महिलाएं लहसुन को आवाइड करती है लेकिन यदी वह इसके सेवन के फायदे जान जाएं तो लहसुन खाना पसंद करने लगेंगी लहसुन ना केवल मेटाबॉलिजम में सुधार करता है बलकि वजन घटाने और दिल को स्वस्त रखने में भी काम आता है इतना ही नहीं महिलाओं से जुड़ी कई बिमारियों में तो यह रामबान इलाज है लोकल एडीन से बाचीत में आयरुवेदिक डॉक्टर रंकित अगरवाल कहते हैं कि आयरुवेदि में इस्तेमाल होने वाली बहुत सी आउस्दी हमारे घर की रसोई से ही शुरू होती है जिन में से एक लहसुन भी है लहसुन वाद को कंट्रोल करने में बेहद लापकारी है वही बात महिलाओं की कर ली जाए तो लहसुन में एंटी इंफ्लामेंटरी गुण होते हैं जो महिलाओं में PCOD की समस्या को ठीक करने में सहयक होता है लहसुन में मौजूद Immune Modulatory PCOD को बैलन्स करने में मदद करता है और वेट लॉक्स करने में भी सहयक है महिलाओं काम करते करते यदि शेरीर में कमजोरी महसूस करती है या बहुत जल्दी ठकान महसूस करती है तो इसका मतलब है कि उनकी रोग परती रोदक चमता कम हो चुकी है ऐसे में महिलाओं को लहसुन का सेवन करना चाहिए क्योंकि लहसुन रोग परती रोदक चमता बढ़ाने का रामबार नुस्का है अगर वात को बालन्स करते हैं तो शरीर के अंदर जितनी रूख्षता आती है खरता आती है जो भी बिमारिया होती है उसको ठीक करता है अब जैसे अगर हम फीमेल में बात करें तो आजकल फीमेल में PCOD की कंडिशन बहुत जादा बढ़ रही है PCOD में अब लैसन के अंदर anti-inflammatory enzymes रहते हैं उसके अंदर काफी सारे immunomodulators होते हैं जो उसको balance करने में काफी help करते हैं वेट को reduce करने में काफी help करते हैं उसके अंदर ऐसे thermogenic properties होती हैं जिसके वज़े से वो heat generate करके बात को भी balance करता हैं प्लस वेट को भी कम करने में काफी help कर करता है सबसे simple तरीका है कि आपको lesson दो कली daily लेनी है सुबे खाली पेट आप इसको हलके गुन-गुने पानी से daily अगर सेवन करते हैं तो बहुत अच्छा है उतराखंड में तो जो पहाडी lesson जो होता है गोल lesson आता है अगर आप उसका इस्तमाल करते हैं तो वो और अच्छा गुटनों में दर्द बहुत जादा है उस condition में बहुत अच्छा रहता है फिमेल्स के लिए lesson बहुत अच्छा रहता है उनको तो compulsory लेना ही चाहिए जैसे उनको जादातर घुटनों की बिमारिया होती है उसमें हामोनल इंबालेंस होता है उसमें PCOD की condition है weight gain होता है जादा देखा जाता है कि conceive करने के बाद weight gain एकदम से increase होता है तो वहाँ पे भी lesson help करता है और infertility की cases जैसे आजकल भढ़ रहे है उसको control करने बहुत है जैसा मैं आपको बता है कि इसके अंदर thermogenic properties होती है अपनी heat होती है इसके अंदर ऊश्मा होती है जो natural form में रहती है तो अगर हम इसको तेल के साथ पका कर जो तेल हम जैसे हम सर्सो का तेल लेते हैं तो सर्सो का तेल भी पित को बढ़ाने वाला होता है थोड़ी गर्मी होती है उसके अंदर ऊश्म नेचर का होता है जो तासीर में गरम है अगर उसके साथ पका के लेते है तो जितना भी कव जमा होता है चाहती में होता है, कहीं पे दर्द है, वाद को कम करना है, तो उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है, बहुत समय से इसको इस्तमाल कर रहे हैं, बहुत अच्छा इसके रिजल्ट है, बहुत सारी मेडिसन भी अवेलिबल हैं, अब तो इतनी सारी स्टडीज भी इसमें हो ूरंख बहुत भी हो फग्स कर वाद बहुत विए तनी सारी गन्ही बढ़ोंगर्वी कि अवेलमेट